सितंबर का महीना है लेकिन अभी भी आधे हिंदुस्तान में बार और बारिश की मार पढ़ रही है नदी नाले उफ़ान पर हैं महराश और गुजरात में इसी तरह के हाला तभी भी बने हुए हैं आखिर ये लोटता हुआ मौनसुन हिंदुस्तान में क्यूं वापस आ रहा हैं और क्यूं इतनी तबाही और बर्बादी देखने को मिल रही है जाने के इस रिपोर्ट को देखिए शहर शहर जलकहर महरास्ट्र टू गुजराब मध्यप्रदेश टू राजस्थान जेले शहर पहार आसमा नियाफ़त अपार सितंबर में भी देश के कई राज्ये बारिश और बाहर की जबरदस्त मार जिल रही हैं चुनोती ना सिर्फ लोगों के लिए हैं बलकि बचाओ दस्ते को भी रहत कारी के लिए कड़ी मशक्त करनी पड़ रही हैं महरास्ट्र गुजराब एमपी और राजस्थान में आसमान से पानी गहर बन कर बरस रहा है तो पहाडी इलाकों के हालात भी भयावा हो चली हैं जहां मिट्टे दर्ट रही है और पहाड ताश के पत्तों के तरह बिखर रही हैं गुजरात के अधिकतर हिस्से जल समाधी ले चुके हैं साबर कांठा से सामने आई ये तस्वीर सिर्फ ट्रेलर भर है जहां करोल नदी ने इस वाक्त विक्राल रुब धर्न किया हुआ है कार सैलाप के बीच हिचको ले खाय रही है और तीन जिंदगियां कार की च्छत को वसेरा बनाए हुए रेस्क्यू का इंतजार कर रही है लेकिन पाने का तेज बहाओ भी चुनोतियों का पहाड बन कर बचाओ दल के सामने खड़ा है और कुछ ऐसे ही तस्वीरें यूपी के गोंडा से भी सामने आई है जहां घागरा नदी घुस्से में है और हर चीज को अपनी आगोश में लेने पर आमादा है फिर क्या पेर पौद है और क्या घर मकान भी तेज सैलाप के आगे घुटने टेक रहे हैं और लोग अपने आ असमान का सीना फट रहा है और बरस रहे पानी ने नदियों को भी नीन से जगा दिया है लगातार हो रही वारिश से सीता नदी उफान पर है और सड़क के उपर से बह रही है जिसके कारण गारियों की रफ़तार पर भी ब्रेक लग गया है कुछ लोग जान जोखी में डाल कर नदी पार करने को मजबूर हैं और जो सैलाब से दो से चार हाथ करने की हमत नहीं जुटा पा रही हैं उन वाहनों की खतार ने ट्रैफिक जाम के स्थिती पैदा कर दी है प्रशासन की ओर से भी लगातार पानी से दूर रहने की अपील की जा रही है राजस्थान के धौलपूर में भी पानी इनसानों से मकाबला करने के जिद पर अड़ा हुआ है पिछले करीब 25 दिनों से हो रही बारिश ने सड़कों खेतों और तालाबों को पानी पानी कर दिया है ग्रामीन इलाकों में पानी भरने की वज़ा से लोगों को पलाएं तक करना पर रहा है रजोरा खुर्द, रुहाई, जिलरा गाउं की आबादी बुरी तरह से सैलाप की चपेट में आ चुकी है गरीब चार फीट तक भरे पानी के चलते मकानों में भी दरारें आने लगी है उत्तरा घंड के हलदुआनी में भी महज कुछ घंटों की बारिश ने हाहा कार मचा दिया है डेव खड़ी नाला तेज बहाव के साथ बह रहा है प्रशासन के अलर्ट के बावजूद लोग बाज आने को तैयार नहीं है और उफनते नाले को पार करने की कोशिश में जान से खिलवार कर रही है इस वीडियो को देखिए एक शख्स लहरों से खिलवार करते हुए कार को नाले से पार कर रहा था तब ही कार सेलाब में बहने लगी हादसे के वक्त कार में दमपती और एक बच्ची सवार थी जिसके बाद देव दूत बनकर आई एक महिला सेलाब के बीच से बच्ची को सुरक्षित बाहर निकालने में सफल रही और फिर पूरे परिवार को सफुशल बाहर निकाल लिया गया आस्मान से बरस रही आफत और धर्टी पर उफन रही नदियों ने जल परले ला दिया है और आने वाले कुछ दिनों तक इस आफत से रहत मिलती भी नजर नहीं आ रही है सितंबर का महीना है लेकिन अभी भी आधे हिंदुस्तान में बार और बारिश की मार पढ़ रही है नदी नाले उफ़ान पर हैं महराश और गुजरात में इसी तरह के हाला तभी भी बने हुए हैं आखिर ये लोटता हुआ मौनसुन हिंदुस्तान में क्यूं वापस आ रहा हैं और क्यूं इतनी तबाही और बर्बादी देखने को मिल रही है जाने के इस रिपोर्ट को देखिए शहर शहर जलकहर महरास्ट्र टू गुजराव मध्यप्रदेश टू राजस्थान जिले शहर पहार आसमा नियाफ़त अपार सितंबर में भी देश के कई राज्ये बारिश और बार की जबरदस्त मार जिल रही हैं चुनोती ना सिर्फ लोगों के लिए हैं बलकि बचाओ दस्ते को भी रहतकार के लिए कड़ी मशक्त करनी पर रही हैं महरास्ट्र गुजराद एमपी और राजस्थान में आसमान से पानी गहर बनकर बरस रहा है तो पहाडी इलाकों के हालात भी भयावव हो चली हैं जहां मिटे दर्ट रही है और पहाड ताश के पत्तों के तरह बिखर रही हैं गुजराद के अधिकतर हिस्से जल समाधी ले चुके हैं साबर कांठा से सामने आई ये तस्वीर सिर्फ ट्रेलर भर है जहां करोल नदी ने इस वाक्त विक्राल रुब धर्न किया हुआ है कार सैलाप के बीच हिचकोले खाय रही है और तीन जिन्दगियां कार की छटको बसेरा बनाए हुए रेस्क्यू का इंतजार कर रही है लेकिन पाने का तेज बहाओ भी चुनोतियों का पहाड बनकर बचाओ दल के सामने खड़ा है और कुछ ऐसे ही तस्वीरें यूपी के गोंडा से भी सामने आई है जहां घागरा नदी घुस्से में है और हर चीज को अपनी आगोश में लेने पर आमादा है फिर क्या पेर पौद है और क्या घर मकान भी तेज सैलाप के आगे घुटने टेक रहे हैं और लोग अपने आ असमान का सीना फट रहा है और बरस रहे पानी ने नदियों को भी नीन से जगा दिया है लगातार हो रही बारिश से सीता नदी उफान पर है और सड़क के उपर से बेह रही है जिसके कारण गारियों की रफ़तार पर भी ब्रेक लग गया है कुछ लोग जान जोखी में डा कर नदी पार करने को मजबूर हैं और जो सेलाब से दो से चार हाड करने की हिमत नहीं जोटापा रही हैं उन वाहनों की खतार ने ट्राफिक जाम के स्थिती पैदा कर दी है पर शासन की और से भी लगातार पानी से दूर रहने की अपीड की जा रही है राजस्तान के धौलपूर में भी पानी इनसानों से मकाबला करने के जिद पर अड़ा हुआ है पिछले करीब 25 दिनों से हो रही बारिश ने सड़कों, खेतों और तालाबों को पानी पानी कर दिया है ग्रामीन इलाकों में पानी भरने की वज़ा से लोगों को पलाएं तक करना पर रहा है रजोरा खुर्द, रुहाई, जिलरा गाउं की आबादी बुरी तरह से सैलाप की चपेट में आ चुकी है गरीब चार फीट तक भरे पानी के चलते मकानों में भी दरारे आने लगी है उत्तरा घंड के हलदुआनी में भी महज कुछ घंटों की बारिश ने हाहा कार मचा दिया है डेवखडी नाला तेज बहव के साथ बह रहा है प्रशासन के अलर्ट के बावजूद लोग बाज आने को तैयार नहीं है और उफनते नाले को पार करने की कोशिश में जान से खिलवार कर रही है इस वीडियो को देखिए एक शखस लहरों से खिलवार करते हुए कार को नाले से पार कर रहा था तब ही कार सहलाब में बहने लगी हादसे के वकत कार में दमपत्ती और एक बच्ची सवार थी जिसके बाद देव दूट बनकर आई एक महिला सहलाब के बीच से बच्ची को सुरक्षित बाहर निकालने में सफल रही और फिर पूरे परिवार कुस्ता खुशल बाहर निकाल लिया गया आसमान से बरस रही आफ़त और धर्टी पर उफन रही नदियों ने जल परलेला दिया है और आने वाले कुछ दिनों तक इस आफ़त से रहत मिलती भी नजर नहीं आ रही है